हेलो दोस्तों, मेरा नाम है ममता और आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। आज मैं आपके लिए एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। अचार की रेसिपी है, इंस्टेंट बन जाती है, जिसे साथ के साथ ही बना लो और एक दिन बाद आप इसे खा सकते हैं। ये तैयार हो जाता है एक दिन में बिल्कुल भी। तो दिखने में कितना ज़्यादा यम्मी लग रहा है, इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में कि मैं क्या ही बोलूँ आपको। Hi everyone, Lavi mamma kitchen में आपका स्वागत है। तो चलिए आज की नई रेसिपी शुरू करते हैं। अचार को बनाने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो खड़े मसाले हैं हमारे उनको रोस्ट कर लेंगे एक मिनट के लिए। तो मैंने यहाँ एक चम्मच जीरा लिया है और एक चम्मच ही यहाँ पे मैंने सौंफ ली है और दो चम्मच मैंने यहाँ पे धनिया के बीज लिए है, मतलब साबुत धनिया लिया है और एक चम्मच मैंने यहाँ पे राई ली है। आप राई की जगह पे मेथी जो येलो वाली सरसों आती है वो भी ले सकते हैं। तो मेरे पास नहीं थी तो मैंने राई डाल दी है। अब इन सारी चीज़ों को हम एक मिनट तक लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए सेक लेंगे, ताकि जब भी हम अचार बनाते हैं तो मसालों को इस तरीके से हल्का सा रोस्ट करके फिर डालते हैं। उससे क्या है, इनका मॉइस्चर ख़त्म हो जाता है और अचार ख़राब नहीं होता। तो एक मिनट तक मैंने भूना लो फ्लेम पे और फिर एक प्लेट में निकाल लेंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम क्या करेंगे, इसको मिक्सी में डाल के और दरदरा पीस लेंगे। फिर यहाँ क्या करेंगे, जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक हम ऑयल गर्म करने के लिए चढ़ा देते हैं। तो मैंने यहाँ पे सरसों का तेल लिया है। अचार अक्सर सरसों के तेल में ही अच्छा बनता है। तो मैंने यहाँ लगभग लगभग आधा कप लिया है, एम एल में होगा 125 एम एल होगा। तो इसको गर्म करने के लिए रख दिया है। फिर ये मैंने हरी मिर्च ली है, लगभग लगभग पंद्रह से बीस हरी मिर्च होगी, जो तीखी वाली हरी मिर्च है वो। आप चाहे तो कम तीखी वाली भी डाल सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे तीखी वाली डाल दी है, क्योंकि ये जब ऑयल में रखेंगे हम इनको तो इनका तीखापन अपने आप कम हो जाएगा। तो उनकी धो के पोंछ के और सारे डंठल हटा दिए। फिर मैंने यहाँ पे आधा कप से थोड़ा कम है लहसुन को छील लिया है और धो लिया है और इस तरीके से पोंछ लेंगे इसको, ताकि इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए, नहीं तो हमारा अचार ख़राब हो जाएगा। तो हम मैंने अचार इसको इस इस तरीके से पोंछ लिया है लहसुन को। फिर मैंने अदरक ली थी, अदरक होगी वन थर्ड कप लगभग लगभग, उसको बारीक टुकड़ों में काट लिया है। पहले धोया, फिर अच्छे से पोंछा और फिर बारीक टुकड़ों में काट लिया। फिर हरी मिर्च को क्या करेंगे हम, चार पांच हरी मिर्च लेंगे और थोड़ा सा पंद्रह से बीस कलियाँ लहसुन की ले लेंगे और दो इंच अदरक का टुकड़ा ले लेंगे। इनको या तो आप बारीक ओखली में कूट लीजिए या फिर चॉपर में चॉप कर लीजिए, पर मेरे पास चॉपर नहीं था तो मैंने यहाँ मिक्सी में इस तरीके से रोक रोक के चलाया दो बार, तो इस तरीके से दरदरा हो गया ये। मतलब फाइन नहीं करना है, इस तरीके से दरदरा हो जाएगा। तो हम जब अचार में डालेंगे तो बाइंडिंग अच्छी आ जाएगी और लुकिंग में भी अच्छा दिखेगा और मसाले अंदर तक पहुंच जाएंगे। तो उसको साइड रखेंगे और फिर हमारा जो साबुत लहसुन था उसको इस तरीके से कट कर लेंगे। दो दो कली, मतलब एक एक कली के दो भाग कर लेंगे इस तरीके से। तो आप देख पा रहे होंगे सारे लहसुन को इस तरीके से कट कर लेंगे। फिर लहसुन को मैंने काट लिया है। फिर क्या करेंगे, हरी मिर्च को भी इस तरीके से बीच में से कट लगा के और एक मिर्च के चार पीस कर लेंगे। तो आप देख पा रहे होंगे, आप चाहिए तो इस तरीके से दो पीसेस भी डाल सकते हैं, पर मैंने छोटे टुकड़े किए इसलिए मैंने एक मिर्च के चार टुकड़े कर लिए हैं इस तरीके से। ये देखिए, इस तरीके से तो सारी मिर्च को हम काट के तैयार कर लेंगे। तो आप देख पा रहे होंगे कि मैंने लहसुन को और अदरक को भी छोटे टुकड़ों में काट लिया है और लहसुन को काट लिया है और हरी मिर्च को भी काट लिया है। फिर हम क्या करेंगे, एक बाउल लेंगे और उसमें जो मिक्सी में पीसे थे दरदरा जो हर हरी मिर्च, लहसुन और अदरक को तीनों को पीसे पीसे थे वो उसमें निकाल लेंगे। फिर हम क्या करेंगे, इसमें जो हमारे कटे हुए थे लहसुन और अदरक और हरी मिर्च वो इसके अंदर ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो ये जो हमारा दरदरा पिसा हुआ था अदरक और लहसुन हरी मिर्च वो इसके अंदर मिक्स हो जाएगा अच्छे से। तो हम क्या करेंगे, तीनों चीज़ों को डाल देंगे और फिर मिला लेंगे तीनों चीज़ों को। और उधर ऑयल हमारा गर्म करने के लिए रखा था तो उसको अच्छे से गर्म कर लेंगे और फिर जब तक उसमें से धुआँ नहीं निकलेगी तो तब तक हम उसको गर्म करेंगे। हल्का कच्चा भी रह जाएगा तो हीट आएगी तो ऐसा नहीं करना है। आप चाहे तो उसमें पूड़ी भी तल सकते हैं तो वो अच्छे से पक जाएगा, पर मैंने यहाँ पे नहीं तली है। अगर आपको ऑयल गर्म करते हुए ज़्यादा स्मेल आती है तो आप थोड़ा सा नमक डाल दीजिए उसमें, तो स्मेल नहीं आएगी आपको। फिर क्या करेंगे हम इसमें एक चम्मच मैंने यहाँ पे कलौंजी डाली है, एक चम्मच ही मैंने यहाँ पे नमक डाला है और आधा चम्मच मैंने यहाँ पे काला नमक डाला है और दो तीन टेबल स्पून मैंने यहाँ पे white vinegar डाला है। उससे क्या है, थोड़ा हल्का खट्टा बना जाएगा और हमारा अचार ख़राब नहीं होएगा बिल्कुल भी विनेगर डालने से। तो जो हमारे चाइनीज़ फूड में यूज करते हैं ना, वो डाल सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, आप स्किप भी कर सकते हैं। तो सारी चीज़ों को इस तरीके से मिक्स कर लेंगे और फिर क्या करेंगे, इसको ढक के और लगभग लगभग एक डेढ़ घंटे के लिए रख देंगे हम इसको। तो फिर जब तक तेल भी हमारा ठंडा हो गया था, मतलब हल्का गुनगुना गर्म है, एकदम ठंडा नहीं है और ज़्यादा गर्म भी नहीं है। तो मैंने यहाँ पे वन फोर्थ टी स्पून मैंने यहाँ पे हींग डाली और आधी चम्मच मैंने यहाँ पे हल्दी डाली है, एक चम्मच मैंने यहाँ पे kashmiri lal mirch डाली है, उससे कलर अच्छा आ जाएगा। आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं क्योंकि मिर्ची है ऑलरेडी, पर मैंने कलर के लिए डाला है ओनली। और दो से तीन चम्मच हमारा जो दरदरा पिसा हुआ खड़े मसाले थे वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। और फिर मैंने यहाँ पे दो चम्मच डाला है पिसा हुआ मसाला था जो, और फिर इसको मिक्स कर लेंगे क्योंकि मेरे अचार की क्वांटिटी थोड़ी कम है तो मैंने इसलिए कम डाला है। अगर आपके अचार की क्वांटिटी ज़्यादा है तो आप ज़्यादा डाल लीजिए। अब हम सबसे इम्पोर्टेंट बात होती है कि अचार को रखें कैसे जार में, तो हम ग्लास के जार में रखते हैं तो ज़्यादा दिन तक अचार चलता है और ख़राब नहीं होता। तो या तो आप इसे धूप में सुखा लीजिए या फिर पा पाँच से दस मिनट तक गर्म पानी में बॉईल करके सुखा लीजिए, या फिर दोनों ही चीज़ नहीं कर सकते तो ऐसा करेंगे, एक आग जला लेंगे कोयले की और उसके ऊपर थोड़ी सी हींग डालेंगे और हमारा जो जार था वो इसके ऊपर उल्टा रख देंगे इस तरह से, तो इसकी धुआँ इसके अंदर जाएगी तो इससे अचार हमारा बिल्कुल भी ख़राब नहीं होएगा और टेस्ट में भी एकदम बेस्ट रिजल्ट आएगा। तो इस तरीके से मैंने एक मिनट के लिए धुएँ के ऊपर रखा है इसको और फिर निकाल लिया। और फिर इसके अंदर हमारा अचार भर लेंगे तैयार करके तो ख़राब नहीं होगा। फिर एक घंटे के बाद मैंने प्लेट हटाई और उसके अंदर जो हमारा आ, मसाले मिला हुआ तेल था, तेल बिल्कुल ठंडा हो गया है, अब वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। पहले मैंने यहाँ पे चम्मच से डाला है थोड़ा थोड़ा करके, एक एक दो दो टेबल स्पून डाला है और मिक्स कर लिया है। फिर ऐसे करके मैंने सारा तेल इसके अंदर डाल दिया है। अगर आपका ऑयल ज़्यादा रह रहा है तो कोई बात नहीं है, क्योंकि अचार में तो ऑयल अक्सर ज़्यादा ही रहना, रहता है, क्योंकि अगर डूबेगा नहीं तो ख़राब हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे पूरा तेल डाल दिया है। फिर इस तरीके से मिक्स कर लेंगे और फिर क्या करेंगे, वो जो हमारा जार था जिसमें हम धुएँ दिए थे कोयले की, वो इसके अंदर भर देंगे, अचार भर देंगे इसके अंदर। उससे आपका अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होएगा। तो आप भी एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। इंस्टेंट पिकल की रेसिपी ये इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है कि मैं क्या ही बोलूँ आपको। मुझे बहुत पसंद है, मेरे घर में भी सबको बहुत पसंद है। तो आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर। आप।
खुश रहो, मस्त रहो, तंदुरुस्त रहो।